ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਹਮਦਰਦ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਗੁਰਜੀਤ ਕੌਰ, ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਾਸ ਮੁਲਾਕਾਤ। ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਹੁੰਨੇ ਆ ਕੁਝ ਸਿਤਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮੱਲਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਗਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਗੀਤਕਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਆਰਟਿਸਟ ਹੋਵੇ, ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਜੂਨ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ VOTING ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੇਅਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਨੇ Mississauga ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਵੀ ਆ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਜੋ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਖੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦਾ ਮੈਂ ਨਾਮ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ, ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ Dipika ਦਮੇਲਾ ਜੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ Dipika ਜੀ।
सबको सत श्री अकाल। Thank you very much, आपने मुझे बुलाया।
क्या हाल चाल?
सब बस सब ठीक है, आप बताएं।
मैं भी बढ़िया।
जी
तो Dipika जी, आप एज अ कैंडिडेट खड़े हुए हैं मेयर की इलेक्शन के लिए जो जून में आ रही है Mississauga से। तो करंटली आप जो है सिटी काउंसिल है वार्ड नंबर 7 से, उसके पहले आप मेंबर ऑफ प्रोविंशियल पार्लियामेंट भी रह चुके हैं सिंस 2011 टू 2018।
जी जी
तो मैं सबसे पहले यही पूछना चाहूंगी कि आपकी यहाँ तक की जर्नी कैसी रही?
जी, बहुत अच्छा सवाल किया है आपने गुरजीत जी। मैं एक छोटी सी आपको कहानी सुनाती हूँ कि जब मैं पहले पहले यहाँ पे इमिग्रेंट के तौर से आई थी, हम नॉर्थ यॉर्क में रहते थे, बड़े अरसों की बात है, और बस एक महीना हुआ था कि मैं नॉर्थ यॉर्क में रह रही थी, तो किसी परिवार वाले ने मुझसे कहा कि आज हम Mississauga जा रहे हैं, और मुझे पता नहीं था कि Mississauga एक शहर का नाम है, तो मुझे लगा हम किसी के घर जा रहे हैं जिनका नाम है मिसेस आगा।
जी। ओके
<laughs> तो उस मासूम गलती से आज की तारीख में किसको पता था कि मैं एक दिन Mississauga मेरा घर होगा, यहाँ पे मैंने अपना परिवार बसाया है, मेरी बच्ची यहीं की पली बड़ी हुई है, और मेयर के चुनाव में जाने का ये जो अवसर मिल रहा है, मैं इसके लिए बहुत बहुत आभारी हूँ Mississauga के लोगों के लिए। और मेरी जर्नी देखिए, ये Mississauga ने मेरे, it was very good for me. मैंने भी परिश्रम किया है, लेकिन साथ साथ लोगों ने मेरा साथ दिया है। मैं यहाँ की MPP रही हूँ Mississauga में, मिनिस्टर रही हूँ, मिनिस्टर ऑफ सीनियर्स थी, और अभी सिटी काउंसलर हूँ। तो मैं बस एक अकेली कैंडिडेट हूँ मेयर के चुनाव में जिसके पास मिनिस्टर का भी अनुभव है, जिसके पास MPP का तजुर्बा है, सिटी काउंसिल का तजुर्बा है, और मेरे पास MBA भी है यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो से, और पॉलिटिक्स में आने के पहले मैं कॉर्पोरेट बैंकिंग में काम करती थी। तो मैं मेयर बनने के लिए तैयार हूँ क्योंकि मैं ये सारा तजुर्बा जो है उसने मुझे तैयार किया है, and I am ready to be the next mayor of Mississauga.
जी बिल्कुल Dipika जी, तो ये सब तो पहला दर्शकों के साथ ये भी साझा कर दे कि वोटिंग जो जून में होने जा रही है वो कब होनी है, कौन सी डेट को होनी है?
जी, तो इलेक्शन जून 10 तारीख को है, और आपको कार्ड मिलेंगे घर पे सभी को। और मैं चाहती हूँ कि आप लोग सब वोट दें। मैं चाहती हूँ कि आप मुझे वोट दें, पर कम से कम वोट सब दें, ये बहुत इम्पोर्टेंट है।
जी बिल्कुल, सारे नागरिकों का हक होता है वोट देने के लिए, तो सभी को यही दरखास्त की जाती है कि वोट डालने के लिए जरूर जाएं।
जी
तो Dipika जी, Mississauga में कौन सी एक ऐसी चीज है जिसको आप, जो करंट इशू है, जिसको आप सबसे पहले इलेक्शंस के बाद जब रिजल्ट आएगा उसके बाद आप कौन सी ऐसी चीज को बदलना चाहेंगे?
देखिए, दो तीन चीज़ें हैं, वैसे तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले तो गाड़ियों की चोरी हो रही है और बंदूक की नोक पे डकैती, ये Mississauga में हो रहा है, मतलब हद है। और मैं खुद कह सकती हूँ कि मैं खुद इस समस्या की मतलब मैं हमदर्दी रखती हूँ, क्योंकि मैं आपको एक छोटी सी कहानी बताती हूँ। कल रात की बात है, साधारण तौर से मैं अपनी गाड़ी आजकल गराज में लगाती हूँ क्योंकि मुझे डर है कि गाड़ियाँ चुराई जा रही हैं।
जी।
और कल मेरी बेटी ने उसकी गाड़ी इस तरह लगाई थी कि मैं गराज में जा नहीं पाई। और जब मैं बाहर पार्क कर रही थी, मेरे दिमाग में यही चल रहा था कि हाय, मैं ये गाड़ी बाहर रख रही हूँ और गाड़ियाँ चुराई जाती हैं। और सुबह आप माने ना माने, उठते ही पहली चीज़ मैंने ये कहा कि मैं मतलब जाके मैंने झांक के देखा कि गाड़ी है कि नहीं। तो ये बहुत बुरा हाल है। I am personally concerned about this कि गाड़ियों की इतनी चुराई हो रही है, चुराई जा रही है। तो पहले मेरा सबसे ये मकसद होगा एज मेयर कि how can I control auto theft, इसके मेरे पास कुछ उपाय है।
आपको क्या लगता है कि इसका कारण क्या है, इतनी कार चोरी हो रही है तो क्या कारण है इसका?
हाँ, तो ये बड़ी अच्छी सवाल है आपने पूछा कि ओंटारियो में, canada में गाड़ियाँ इतनी क्यों चुराई जा रही हैं। तो एक इसकी बात यह है कि देखिए, यहाँ की गाड़ियाँ जो चुराई जा रही हैं ये यहाँ पे नहीं बिक रही हैं, बाहर देश में बिक रही हैं। तो पहला प्रश्न ये उठता है कि ये गाड़ियाँ ओंटारियो और canada छोड़ के जा कैसी रही हैं, ये चुराया हुआ माल देश को कैसे छोड़ रहा है, कोई पकड़ नहीं रहा है। ये सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि अगर हम ये गाड़ियों को, जो चुराई हुई गाड़ियों को अगर हम रोक सकते हैं तो फिर चुराना बंद हो जाएगा, क्योंकि अगर वो गाड़ी बाहर नहीं ले जा सकते हैं देश के तो वो बाहर बेच नहीं सकते हैं। तो इसका बहुत सिंपल सिंपल उपाय है, और वो ये है कि जो हमारी पोर्ट्स हैं, स्पेशली मॉन्ट्रियल में जहाँ से जहाज निकलती हैं और वैंकूवर में, कि बड़े बड़े स्कैनर लगाए जाएं। और वो स्कैनर से क्या होता है कि माल शिप पे चढ़ने के पहले स्कैनर थ्रू जाता है, जैसे एयरपोर्ट में अपनी बैग्स होती हैं, और फिर उसमें साफ साफ पता चल जाता है कि अच्छा इसमें तो गाड़ियां दिख रही हैं, चलो इसको बाहर करो।
जी।
बहुत सिंपल सोल्यूशन है। और मुझे मतलब इतनी फ्रस्ट्रेशन है कि federal government, prime minister Trudeau, why does he not, इतनी सिंपल सी सोल्यूशन है, आप स्कैनर लगा दें। एक एक स्कैनर की कीमत करीब $3 मिलियन है। 10 स्कैनर आपने मॉन्ट्रियल में लगा दिए, 10 स्कैनर आपने वैंकूवर में लगा दिए, मतलब 60 मिलियन। मैं आपको बताती हूँ, जस्टिन ट्रूडो की सरकार के लिए 60 मिलियन इतनी बड़ी सरकार है जैसे हम लोगों के लिए $60 हो।
इतना सिंपल उपाय अगर हमने ये किया तो गाड़ी की चुराना बहुत कम हो जाएगा।
जी बिल्कुल। और Dipika जी, क्राइम रेट जो है वो भी ओंटारियो में काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। बहुत सारे ऐसे मामले सामने आ रहे हैं क्राइम के।
जी
पहले अगर canada की कुछ समय पहले की बात करें तो क्राइम रेट इतना नहीं था, आजकल तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो आप उसके लिए क्या करेंगे?
हाँ, तो ये भी मतलब गाड़ी चुराने के साथ साथ अभी ये जो गन पॉइंट मतलब बंदूक की नोक पे जो डकैती हो रही है, ये this is very serious. और मैं इसमें ना इसकी दो कारण है, we need to do, एक है बेल रिफॉर्म, कि जैसे बंदा अपराधी को पुलिस पकड़ती है और 2 दिन बाद वो जेल के बाहर हो जाते हैं, फिर 12-12 महीने लग जाते हैं उनकी कोर्ट डेट आने तक, तो ये साल भर बाहर पड़े रहते हैं और फिर अपना काम शुरू हो जाता है, फिर से गाड़ियां चुराना शुरू हो जाता है, डकैती शुरू हो जाती है। साल के बाद जब उनको कोर्ट में जाते हैं, अगर सज़ा भी मिली तो 3 महीने 6 महीने मिलती है। तो हमें दो चीज़ बदलना है, स्पेशली जो अपराधी रिपीट अपराधी हैं उनको बेल पे ना छोड़ें।
जी।
पहली बार ठीक है छोड़ दिया आप, दूसरी बार आप पकड़े गए हैं और दूसरी बार ये 3 महीने 6 महीने सजा क्या होती है, इससे कौन डरने वाला है? तो आपको क्रिमिनल कोड बदलना है। ये भी प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो की सरकार कर सकती है। बार बार मैंने मांगा है, बार बार मैंने मांगा है कि ये आप बदलाव लाएं, पुलिस ने भी मांगी है, अगर ये बदल दें तो हमारी जो क्राइम है कम हो जाएगी। ये नहीं बदलेंगे तो हमारी क्राइम, आप कितनी भी पुलिस लगा लें, अगर अपराधी को आप, पुलिस अपराधी को पकड़ रही है और फिर कोर्ट सिस्टम उसको बेल पे <laughs> छोड़ रही है 2 दिन बाद, तो पुलिस भी क्या कर सकती है?
बेल बिल्कुल।
तो ये मेरे एज मेयर सबसे बड़ी मेरी यही मतलब फाइट होगी, bail reform and criminal code reform.
बिल्कुल। और लोगों में ना खौफ ही नहीं रहा आजकल बेल सिस्टम के कारण ही कि लोग सोचते हैं अगर हमने क्राइम अटेम्प्ट कर भी दिया तो कुछ दिनों में बेल मिल जाएगी, इसीलिए वो फिर बाहर घूमते हैं, इसीलिए मतलब खुलेआम क्राइम यहाँ पे हो रहा है।
Exactly, हाँ, ये मतलब ये हद हो गई है, एकदम हद हो गई है। मुझे ऐसा लगता है कि जो हमारी जो कानून है पीछे रह गए हैं और जो अपराधी जो हो रहा है ना, जो अपराध, उसको कैचअप करना है।
जी।
मतलब we have to be tough on crime. ये नहीं चलेगा, ये पुराना canada नहीं है, हमें बदलना पड़ेगा।
जी जी। बिल्कुल। और Dipika जी, टैक्सेस को लेकर, टैक्सेस को कम करने के लिए आपकी कोई नीति है?
जी बिल्कुल, देखिए महंगाई दिन पे दिन बढ़ रही है और मेयर क्या कर सकती है महंगाई में? एक चीज़ है कि आपकी प्रॉपर्टी टैक्सेस को दबा के रखें, ये और ये मेरी मेन कमिटमेंट है। इसको करने के लिए 2-3 मतलब मेरे पास उपाय हैं। सबसे बड़ा ये है, इसका नाम है न्यू डील। इसका अर्थ है मतलब नया डील। और आपने सुना होगा कि 5-6 महीने पहले डग फोर्ड की सरकार ने टोरंटो को 1.2 बिलियन डॉलर्स दिए। अगर टोरंटो को 1.2 बिलियन डॉलर्स दिए, इसका कारण इससे क्या होता है कि आपकी प्रॉपर्टी टैक्सेस नहीं बढ़ती हैं क्योंकि सरकार ने पैसे दिए हैं।
जी।
और फिर 2 महीने नहीं, 1 महीने पहले उन्होंने ऑटोवा को $500,000 दिए।
तो अब मेरी ये मांग है कि Mississauga ओंटारियो की तीसरी सबसे बड़ी शहर है, तो अब हमारी भी बारी है। तो ये मैं मांग रही हूँ कि हमें भी $500,000 दिया जाए, क्योंकि अगर हमें वो पैसे मिले तो हम आपकी टैक्सेस को दबा के रख सकते हैं। टोरंटो को मिल गया क्योंकि टोरंटो में महंगाई चल रही है, ऑटोवा को मिला है क्योंकि वहाँ पे महंगाई चल रही है, अब Mississauga की बारी है। और इसके बाद कभी कभी सरकार में ना फजूल की भी खर्चे होते हैं और मैंने काफ़ी देखे हुए हैं। तो मेरे पास प्लान है कि ये खर्चों को अगर हम बंद करें तो ये इस तरह भी हम टैक्सेस को दबा के रख सकते हैं।
जी जी बिल्कुल। Dipika जी, आगे बढ़ने से पहले मैं पूछना चाहूँगी कि जो आप मेयर के लिए एज अ कैंडिडेट खड़े हुए हो तो आपको वोट कौन कौन कर सकता है, कौन से एरिया वाले आपको वोट कर सकते हैं?
जी, अगर आप Mississauga में रहते हैं और आप नागरिक हैं तो आप इस चुनाव में वोट दे सकते हैं। बस आपको बस दो ही क्वालिफिकेशन है, आपको Mississauga में रहना होगा और आप नागरिक हों।
जी जी बिल्कुल।
जी
Dipika जी, अब इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की बात करते हैं क्योंकि बहुत सारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं जो ओंटारियो में है, Mississauga में भी बहुत सारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं, तो उनके लिए आप क्या सोचते हो?
जी,
जैसे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को आजकल जॉब के लिए काफ़ी परेशानी आ रही है, तो उनके लिए आप क्या करना चाहोगे?
सब मतलब देखिए, एज मेयर में जो एक काम जो हम कर सकते हैं और मैं वो है कि जो प्राइवेट करियर कॉलेजेस हैं और जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, जब आप इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को लाते हैं तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप ये हमें दिखाएं कि आप ये बच्चे कहाँ रह सकते हैं। या तो आप हॉस्टल बनाएं या आप दिखाएं कि भैया आपने ये मतलब ये अग्रीमेंट की है किसी बिल्डिंग के साथ जहाँ पे बच्चे रह सकें, ताकि सुरक्षित हों बच्चे, है ना।
जी।
बच्चे बेचारे इंडिया से आते हैं, इतनी बड़ी उम्मीद के साथ आते हैं और फिर यहाँ पे बेसमेंट में 10-10 बच्चे एक बेसमेंट में, तो ये कॉलेज की जिम्मेदारी होती है।
जी।
आप पूरी फीस ले रहे हैं, आप बच्चों को वहाँ से ला रहे हो, तो ये उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो बच्चों की अकोमोडेशन की, मतलब आप हमें दिखाएं।
जी।
मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सबको हॉस्टल बनाना है, बट आपको एक प्लान दिखाना होगा कि हमने ये सारी रूम्स या ये सारी बेसमेंट्स हमने कॉलेज की तरफ से लीगल बेसमेंट है, सब कुछ देख के हमने सिक्योर किया हुआ है और कॉलेज की तौर से ये बच्चे वहाँ रहें, सेफ रहें। तो ये मैं करना चाहती हूँ।
जी जी बिल्कुल। इमिग्रेशन की भी अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा जो है स्ट्रिक्टनेस बढ़ा दी गई है कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं।
जी
और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को एक और प्रॉब्लम आ रही है जो यहाँ पे रह रहे हैं, जैसे अकोमोडेशन अगर उनको मिलती है तो काफ़ी सारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स जो मेरे नोन में है उनके साथ ऐसा होता है कि जैसे धोखा ही हो जाता है कि उनका रेंट जो एडवांस ले लेते हैं, फिर उनको खाली करने के लिए बोल देते हैं, तो उनको रेंट रिटर्न नहीं किया जाता है, तो फिर वो बच्चे जाएं कहाँ बात करने के लिए?
हाँ, तो जो ये जो हो रहा है ये गैर कानूनी है। तो Mississauga लीगल एड क्लिनिक है, तो अगर आप ऑनलाइन जाके Mississauga legal aid clinic Google करेंगे तो वो फ्री में सलाह देते हैं इसी चीज़ों पे। तो मैं कहती हूँ कि अगर कोई भी बच्चा इस तरह प्रॉब्लम है या तो मुझे फ़ोन करे, नो प्रॉब्लम। मेरा फ़ोन नंबर है 647-984-8891। अगर आप Mississauga में रहते हो तो फ़ोन करें, अगर आप Mississauga के बाहर रहते हो तो मैं आपके लिए मतलब उतनी हेल्प नहीं कर सकती हूँ जितनी आप Mississauga में कर सकें अगर आप Mississauga में रहते हैं। पर सबसे डायरेक्ट यही होगा कि आप Mississauga लीगल एड क्लिनिक के पास जाएं और वो आपको बताएंगे कि किस तरह मतलब अगर आपका मतलब इस तरह की मतलब अत्याचार हो रहा है या एक्सप्लॉयटेशन हो रही है, वो आपकी मदद करेंगे।
तो Dipika जी, आप अभी करंटली वार्ड 7 से सिटी काउंसलर हो, तो आप दर्शकों के साथ कोई ऐसी अचीवमेंट्स अपनी साझी करनी चाहती हैं जो आपने अचीव की हो अब तक?
बिल्कुल, thank you, आपने ये अवसर दिया। देखिए, सबसे मैं वार्ड 7 की मैं काउंसलर 5 साल से हूँ और मैं मतलब I really enjoy this job. मुझे Mississauga बहुत प्यारी शहर है और मुझे Mississauga मतलब ने मुझे इतना दिया है, अब Mississauga ये मेरा घर है और मुझे Mississauga के आगे मतलब सबसे ज़्यादा मुझे ये है कि Mississauga की जो आगे आने वाली पोटेंशियल है उसमें मुझे बहुत मतलब कॉन्फिडेंस है। और मैंने कुछ ऐसी चीज़ें किए हुए हैं जो लास्ट 4-5 साल से जो जिससे मैं मतलब I am quite proud of. एक है कि हमने Mississauga में सारी जो रेंटल बिल्डिंग्स हैं उनकी इंस्पेक्शन शुरू की है। तो ये मतलब स्मॉल लैंडलॉर्ड की बात नहीं करें हम, जैसे रेंटल बड़ी बड़ी जो रेंटल बिल्डिंग्स होती हैं उनकी हमने इंस्पेक्शन शुरू की है। तो ये पहली बार Mississauga में शुरू हुआ है ताकि जो लोग रेंट कर रहे हैं, बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं, वहाँ पे कि सब कुछ ठीक चल रहा है, एयर कंडीशनिंग चल रही है वगैरह वगैरह। ये बहुत सालों के बाद ये टोरंटो में शुरू किया गया था और फिर Mississauga में मैं ये प्रोग्राम को लाई हूँ, तो I am very proud of that. दूसरी बात है, जैसे हम जानते हैं Mississauga में सब one of the best things about Mississauga है कि हमारी जो हरियाली है ना, लोग आप किसी से भी पूछ लें तो वो कहते हैं कि भैया हरियाली, Mississauga की हरियाली अच्छी लगती है, हम लोग सैर के लिए जा सकते हैं, वॉक के लिए जा सकते हैं। तो मैंने पिछले 5 साल में 25 एकड़ नई ग्रीन स्पेस खरीदी है डाउनटाउन Mississauga के लिए, क्योंकि डाउनटाउन Mississauga जैसे हम जानते हैं वहाँ पे हरियाली की कमी थी। और ये पैसे हमने टैक्स डॉलर से नहीं खरीदे हैं, ये पैसे जो डेवलपर हैं उनसे लेके हमने ये हरियाली खरीदी है and I am very proud of that. 25 एकड़ हम एक नया पार्क बनाने वाले हैं कुक्सविल में, I am very proud of that. तीसरी बात है कि जो कुक्सविल जो एरिया है, ह्यूरनटेरियो और डंडास, वो थोड़ा सा पिछड़ा हुआ था और उसकी में अभी हमने बहुत वहाँ पे BIA शुरू किया है, ब्यूटिफिकेशन शुरू की है, बहुत बड़ा कुक्सविल का साइन लगाया है और बहुत सारी प्लान्स है वहाँ पे।
उसके मतलब उसकी सुधार करने के लिए अभी अभी शुरू की है। तो वो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है that I want to finish, चाहे मैं काउंसलर हूँ या मेयर हूँ, कि जो कुक्सविल का जो एरिया है जो थोड़ा पिछड़ा हुआ था डाउनटाउन, उसको सुधारने की मैंने काम शुरू किया है and I want to finish that. एक और मैंने ये शुरू किया है क्लीनर कुक्सविल। कुक्सविल में लोग मतलब गार्बेज यहाँ वहाँ फेंकते थे तो उसको बंद करवाया है। फिर दूसरी बात है जो प्रॉपर्टी स्टैंडर्ड्स हैं उस पर मैंने बहुत ज़ोर दिया है। बहुत सारे लोग होते हैं जो मतलब अपनी प्रॉपर्टी की ठीक से मतलब ख्याल नहीं रखते हैं, घास बढ़ जाती है, वीड्स बढ़ जाती हैं, वो लोग बाहर रहते हैं, Mississauga में रहते नहीं हैं, तो वो सब उस सब की सफाई की है, करवाई है। तो ये सब मैंने बहुत कुछ किया है। So I am very proud of the many things we have done. And हमने Mississauga में टैक्सेस को जहाँ तक हो सके दबा के रखा है, वो भी मैं I am very proud of.
जी बिल्कुल, बहुत ही मान वाली बात है ये।
और एक और बात है मुझे बताना है वो कि मैं क्रिकेट की बहुत बड़ी सपोर्टर हूँ और मैंने Mississauga में क्रिकेट के लिए बहुत सारा काम शुरू किया है।
जी
हमने नई बैटिंग केजेस लगवाई हैं, वो मैंने वार्ड 7 में 2 लगवाई हैं और मेरा प्लान है एज मेयर कि मैं Mississauga में 5 और क्रिकेट ग्राउंड बनवाना चाहती हूँ, क्योंकि क्रिकेट ग्राउंड्स की बड़ी कमी है। हर हफ्ते मुझे किसी ना किसी क्रिकेट ग्रुप से फ़ोन आता है कि भैया हमारी बुकिंग नहीं हो रही है, हमें ये खेलना है, हमें ये टूर्नामेंट करना है। लोग 6-6 बजे सुबह उठते हैं मतलब ग्राउंड्स में जाने के लिए। This is not right. Cricket हम लोग क्रिकेट खेलते हैं, हमारे लोग क्रिकेट खेल रहे हैं और ये हमारी जिम्मेदारी बनती है Mississauga में कि अगर कोई खेल बढ़ रहा है तो हम उसके लिए उसकी सुविधा करें। तो मैंने ये कमिटमेंट की है कि 5 और क्रिकेट ग्राउंड बनाए जाएंगे और जहाँ पे क्रिकेट ग्राउंड पे अगर हम बत्ती लगा सकें शाम को, मतलब ताकि और किसी और की डिस्टर्बेंस ना हो, अगर हम बत्ती लगा सकें, लेकिन जो लोग आसपास घर ना हो तो मैं वहाँ पे बत्ती लगवाना चाहती हूँ, क्योंकि उससे भी फिर ग्राउंड की यूसेज बढ़ जाती है और हर जगह वॉशरूम हो और छाया हो। तो ये मेरी बड़ी कमिटमेंट है क्रिकेट के लिए।
जी। और Dipika जी, क्या आपको लगता है कि जो Mississauga है वो पील रीजन से बाहर होना चाहिए?
ये बड़ी अच्छी प्रश्न है। देखिए, जो हमारी पिछली मेयर थी हेजल मैकेलियन, उनकी ये बड़ी मांग थी कि Mississauga पील रीजन से हट जाए। उसका ये कारण था कि देखिए, हम Mississauga is Ontario तीसरी सबसे बड़ी शहर, आप देख रहे हैं छोटी छोटी शहर हैं जैसे पीटरबरो हो या बेलविल हो, ये लोग सब अपने पैर पे खड़े हो रहे हैं। तो ऐसे कैसे हो सकता है कि Mississauga जो तीसरी शहर है, सबसे बड़ी शहर, वो अपने बल पे खड़ी नहीं हो सकती है। तो ये बड़ी लंबी मांग थी। फिर डग फोर्ड ने कहा था कि हम वो सेपरेट कर देंगे कि Mississauga अपने पैर पे खड़े हो, और फिर उन्होंने अपनी राय बदल ली। अभी अभी उन्होंने एक कॉम्प्रोमाइज़ हो गया। ये कॉम्प्रोमाइज़ ये है कि उन्होंने डग फोर्ड ने ये कहा है कि पूरी सेपरेशन नहीं होगी लेकिन पार्शियल सेपरेशन हो जाएगी। इसका अर्थ यह है कि जो चार बड़ी इंपॉर्टेंट जो सर्विसेज हैं, प्लानिंग, रोड स्नो क्लियरिंग, जो रोड की मेंटेनेंस होती है, रोडों की मरम्मत होती है, गार्बेज कलेक्शन और पानी का ट्रीटमेंट, ये चार जो अभी रीजन ऑफ पील पे हो रहे हैं ये Mississauga को दिए जाएंगे।
जी।
तो इससे क्या होगा, ड्यूप्लिकेशन कम हो जाती है। मैं आपको उदाहरण के तौर पे बताती हूँ। आप लोग जो Mississauga में रहते हैं आप टॉमकिन रोड को जानते ही होंगे और कॉथरा रोड को भी जानते ही होंगे। अब टॉमकिन रोड जो है वो Mississauga शहर का रोड है और जो कॉथरा रोड है वो रीजन ऑफ पील का है। तो जब बर्फ़ पड़ती है, आप माने ना माने, जो टॉमकिन रोड पे जो बर्फ़ की सफाई होती है वो Mississauga के लोग करते हैं और जो कॉथरा पे सफाई होती है वो रीजन ऑफ पील की जिम्मेदारी है। अब आप बताएं ये ड्यूप्लिकेशन हुआ कि नहीं?
हम्म।
इसी तौर से आप गार्बेज की बात देख लें, आप अगर पार्क में जाते हैं और वहाँ पे गार्बेज होता है तो वहाँ की जो गार्बेज की जो कलेक्शन होती है, वो कूड़े की जो कलेक्शन होती है वो सिटी ऑफ Mississauga करती है और आपके घर की जो गार्बेज है वो रीजन ऑफ पील करती है। फिर से ड्यूप्लिकेशन हुआ कि नहीं?
जी।
तो इस तरह की बहुत सारी ड्यूप्लिकेशन हो गई है which is waste of money and time. तो इससे अच्छा है कि हम ये ड्यूप्लिकेशन को निकाल दें। तो ये बेबी स्टेप्स सोच लीजिए, तो I am comfortable कि एटलीस्ट पार्शियल इंडिपेंडेंस मिल रहा है।
जी बिल्कुल। और मैं पूछना चाहूँगी कि सीनियर सिटीजन्स के लिए आप क्या करना चाहेंगे?
जी
जैसे बस में वो अगर वो ट्रैवल करते हैं तो आपकी कोई ऐसी रणनीति है उनके लिए कुछ फेयर को लेके?
हाँ, तो अभी हमने ये किया है कि सीनियर्स के लिए Mississauga में जब पहले होता था कि $1 जो फेयर है वो केवल ऑफ पीक टाइम पे होता था, और हमने ये किया कि पूरे दिन आप $1 फेयर पे जा सकते हैं। तो ये बड़ी चेंज हमने की है।
जी।
पर मेरे पास एक और स्कीम है, मैं ये लाना चाहती हूँ कि अगर आप सीनियर हैं और आप मतलब एक इनकम लेवल के नीचे हैं तो फिर आपकी जो प्रॉपर्टी टैक्सेस हैं मैं आप उनको टाल सकते हैं।
जी।
तो जैसे इस साल आप प्रॉपर्टी टैक्स भर नहीं पा रहे हैं, कुछ हो गया है, तो आप पूरे प्रॉपर्टी टैक्स टाल सकते हैं या आधे प्रॉपर्टी टैक्स टाल सकते हैं इनडेफिनेटली।
जी।
फिर अगले साल अगर आपको टालना है आप टाल सकते हैं। और फिर कलेक्शन कब होगी? जब आप घर बेचेंगे 10 साल बाद, 15 साल बाद। तो जब आप घर बेचेंगे उन पैसों से जितनी भी आपने प्रॉपर्टी टैक्स टाली है वो हम कलेक्ट करेंगे। तो उससे क्या होता है कि सीनियर्स को आज की तारीख में अगर आपके पास बहुत बड़ा घर है और आपको मालूम है कि ये घर की बहुत बड़ी वैल्यू है और आपने पता नहीं 30 साल 40 साल पहले 3 लाख में खरीदा और आज की तारीख में 30 लाख की जा रही है, तो आपको ये पता है निश्चित कि जब आप बेचेंगे पैसे होंगे प्रॉपर्टी टैक्स जो रिटर्न करने के लिए, है ना, क्योंकि इतनी महंगाई बढ़ गई है।
जी। जी।
लेकिन हर दिन हर साल आपको ये चिंता नहीं है कि कैसे प्रॉपर्टी टैक्स भरें क्योंकि पेंशन पे भर नहीं पा रहे हैं। और ये आपकी इच्छा है, ये नहीं है कि आपको करना है, पर आप करना चाहें तो कर सकते हैं।
जी।
और आपकी ये भी इच्छा है कि ठीक है हर साल हम 50% भरेंगे और 50% टाल देंगे, जो भी आपको करना आप कर सकते हैं।
जी।
तो ये फ्लेक्सिबिलिटी मैं देना चाहती
जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। और Dipika जी, आपको लोगों का कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है?
हूँ। बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। देखिए जैसे मैं किसी के घर गई हुई थी, मेरी फ्रेंड, मतलब मेरे फ्रेंड की माँ के घर गई हुई थी, तो उनसे बात हो रही थी, तो मैंने उनसे ये कहा था कि वो पेंशन पे रहती हैं, तो वो मुझसे कह रही थी कि इतनी महंगाई बढ़ गई है कि आज वो ना जब ग्रोसरी करती हैं तो वो कूपन्स देख देख के करती हैं, मतलब मुझे क्योंकि इतनी महंगाई हो गई है। तो मैंने उनसे कहा था कि ये प्रॉपर्टी टैक्स की मेरी ये स्कीम है, तो उन्हें बहुत अच्छा लगा। तो उन्होंने ये कहा कि बस दिल की तसल्ली हो जाती है, अगर कुछ भी ना हो, आपने नहीं टालना है, लेकिन मन में एक थोड़ी शांति हो जाती है कि अगर एक साल किसी न किसी तरह आपको इंडिया जाना पड़ा, कुछ बड़ा खर्चा आ गया और आपको लगता है कि इस साल टैक्स भरना बहुत मुश्किल होगा, तो वो एक मन की एक तसल्ली हो जाती है ना कि उस तरह से।
बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
तो जी बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है।
और Dipika जी, अब जाने से पहले आप दर्शकों के साथ कुछ शेयर करना चाहते हैं?
बिल्कुल, मैं बस कि देखिए बैसाखी भी आ रही है, तो आप सबको बैसाखी दी लख लख बधाइयाँ। जून 10 तारीख को इलेक्शन है और मेरे 3 बड़े मुद्दे हैं। एक तो ये है कि जो महंगाई हो रही है उसके लिए मेरे पास ये जो प्लान है ये है कि मेरी ये कमिटमेंट है कि मैं टैक्सेस को दबा के रखूँगी, बढ़ने नहीं दूँगी, और सीनियर्स के लिए मैंने ये टैक्स टालने की जो स्कीम है वो ला रही हूँ। दूसरी बात है, हमने क्राइम की बहुत बड़ी बात की है। मेरे पास 2-3 उपाय हैं क्राइम कम करने के लिए Mississauga में, तो I am going to be very very strict on crime. ये मेरी सबसे बड़ी मुद्दा है और मैं काफ़ी महीनों से, काफ़ी सालों से सॉरी, इस मुद्दे पे संघर्ष कर रही हूँ। और दूसरी बात, घर की कमी है, और तो it is very important कि हम और घर बनाएं, क्योंकि जल्दी से जल्दी अगर हम घर बना पाएँ, जितने हम घर बनाएंगे तो थोड़ी सी मतलब ये कमी एड्रेस हो जाएगी, ताकि हमारी जो यंग फैमिलीज़ हैं वो वहाँ रह सकें।
जी बिल्कुल। तो thank you so much Dipika ji studio में आने के लिए और हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत शुक्रिया।
ਜੀ, ਤਾਂ ਇਹ ਸੀ ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਾਸ ਮੁਲਾਕਾਤ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਇਆ ਜੋ ਕਿ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੜੇ ਹੋਏ ਨੇ Mississauga ਮੇਅਰ ਦੇ ਲਈ Dipika ਜੀ। ਤੇ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ 10 ਜੂਨ ਨੂੰ VOTING ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ VOTING ਕਰਨ ਲਈ ਪਹੁੰਚਣਾ 10 ਜੂਨ ਨੂੰ। ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੱਕ ਹੁੰਦਾ, ਹਰੇਕ ਇੱਕ ਨਾਗਰਿਕ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ VOTING ਕਰਨਾ, ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ VOTING ਕਰਨ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣਾ। ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਈ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਫਿਲਹਾਲ ਬਣੇ ਰਹੋ ਹਮਦਰਦ ਟੀਵੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।